अनर्जेटिक नजर आ रहे हैं ये पहली थ्रो लगी है जी उसके फैनल पैस्ट के लिए देतरीन थोड रहा है और इंग्लेयंड की सिरीज में भी इस तरह कैचेज ड्राप होते रहें और तीसरे टेस्ट मैच में जीतना है ये आप देख रहे हैं जी नेट प्रेक्टिस जारी है पाकिस्तान करकर टीम की और इस टेम किलाडी जो है वो फिल्लिंग की प्रेक्टिस कर रहे हैं फिल्लिंग पाकिस्तान की काफी कमजोर है कैचिंग और फिल्लिंग के बड़े मसाइल है पाकिस्तान को अमीद करते हैं कि इस दफ़ा ये मसाइल जो हैं वो काम होंगे अनर्जी लेवा लाई है खिलाडी है काफी अनर्जेटिक नजर आ रहे है ये पहली थ्रो लगी है और ये किसकी लगी है ये भी आपको दिखाते है ये शान मसाइब को आप देख रहे हैं कामरान गोलाओ जिन्हों ने पिछले टेस्ट में बेतरीन का दज़गी का मजारा करते होगी सैंचरी बनाई नौमान अली को आप देख रहे हैं जिन्होंने 11 खिलाडियों को ओट किया सल्मान अली आगा ने बड़ी जबरदस परफारम यह आप एक्स्क्लूजिव मनाजर देख रहे हैं इमट एंड हिपनिंग स्पोर्ट्स पे पाकिस्तान करकर टीम तीसरे टेस्ट के लिए प्रेक्टिस सेशन जो है जारी रखे हुगे हैं इंग्लेंड ने भी आज प्रेक्टिस सेशन में हिस्सा लेना था ताहम वह आज गॉल इत्रोई साउध शकील की जो है वह वहां टार्गेट हुई यह दूसरी साइड पे दूसरा ग्रोप है जिसमें आप बाकी खिलाडियों को देख सकते हैं सैम अयूब है खुरम है साजध खा यह हैं जी साजध खा आप कह सकते हैं कि इनकी बदूलत पाकिस्तान ने दूसरे टेस्ट में कम्याबी असल की सैम अयूब थ्रोग कर रहे थे प्रेक्टिस सेशन जो है वह जारी है पाकिस्तान और इंग्लेंड की जो टेस्ट स्रीज है उसके फैनल पेस्ट के लिए बेतरीन थो फुरम मंजूर की और उसको खूब नजुआए कर रहे हैं सारे प्लेयर्स पाजिस्तान की ठीम काफी पुर जोश है पिछला मैच जीतने के बाद स्रीज और जारी है0000 यह जी अब नेट्स के करीब चले गए है पागिस्तान के टीम के प्लेयर्स को आप देख सकते हैं कोचेज काफी मेनत कर रहे हैं कर देख सुने कर देख सकते हैं फागा तर बीकली आप धेख सकते हैं केचिंग प्रेक्टिस जो है वो भी स्टार्ट कर दी गई है पाकिस्तान की तरफ से और ये कैश पकड़ने में काम्याब हो गए साउच कील पाकिस्तान के टीम को कैच विन दा मैच इस लेकिन पाकिस्तान टीम अकसर कैश ड्राप करती है ये एक और कैश बलके दोनों प्लेयर्ज ने कैश पकड़ लिया एककर सेशन में तो कैश पकड़े जा रहे हैं लेकिन बंगलादेश की सिरीज में भी देखा गया है और इंगलेंड की सिरीज में इस तरह कैश ड्राप होते रहे हैं जैसे अभी साइम आयूब ने कैश ड्राप किया पाकिस्तान और इंगलेंड की किर्कट टीमों के दर्मियान तीन टेस्ट मैचों की सिरीज का ये फाइनल और फैसला कॉंटेस्ट रावल पिंडी करकट स्टेडियम में खेला जाना है जिसके लिए पाकिस्तान के प्रटीम परपूर एनरजी के साथ प्रैक्टिस कर रही है ये अभी कैशिंग प्रैक्टिस आप देख सकते हैं ये ये देखें एक दफा पिर और अच्छा रनिंग केश किया नेक कप्तान में ये जनाब और दूना प्लेयर्स ने केश थाम रिया सलमान अलिया आगा कैशिज बहुत जरूरी हैं किसी भी टीम के लिए किसी भी मैच में किसी भी फारमेट में और टेस्ट मैच में तो अगर आप कैशिज खाब करेंगे तो जीतने का जो खाब है वो खाब ही रहता है सेम अईयूब ने अच्छा डाइविंग कैश किया है रनिंग कैश प्रेक्टर सेशन में एक तो यह है कि शायद मैंटली प्रिपेर होता है प्लेयर्स कि अब मेरी बारी आए कैश करने की तो कैश करना जरा एजी हो जाता है जबके मैच के दोरान जो है वो यह प्रिप्रिटेशन नहीं होती कि किस टाम कैश आएगा आपके पास और यह एक और कैश टाम पाकस्तान को टीम को अपनी फिटनेस पे बहुत ज्यादा तवज्जु देने की ज़रूरत है फिटनेस के साथ साथ फेलिंग और कैशिंग अगर पाकस्तान ने फाइनल और तीसरे टेस्क मैच में जीतना है और यह जीत पाकस्तान किरकट टीम के लिए बहुत जरूरी है तो कि काफी अरसे से पाकस्तान किरकट टीम कोई सिरीज नहीं जीती यह आप देख रहे हैं पाकस्तान किरकट टीम का प्रेक्टेस सेशन यह जी एक दफ़ा फिर नोना प्लेयर्स ने कैच कर लिया कैचिंग प्रेक्टेस जारी है शान मसूद कैटन पाकस्तान किरकट टीम दो ग्रोप्स में डिवाइड़ेड है यह पाकस्तान टीम जैसन गलेप्स पारनर पाकस्तानी कोच पारनर पाकस्तानी कोच वद वर गये वाल दोना प्लेयर्स ने कैच कम्प्रीट किया आमर जमाल थे और सैमयूग और यह फिर एक कैच खुरम मन्जूर ने गिरा दिया है जबके शान मसूद ने कैच थाम लिया साउथ शकील और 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 आगे साँ प्रिकर टीम का प्रेक्टिस सेशन कैचिंग प्रेक्टिस हो रही है झाल झाल कि उड़ी आगे साँ थागे साँ प्राव झाल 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 झाल